आज आज हम जो है ना इतालियन ब्रैक बनाने जारे हैं जिनको इधर पनीनी कहते हैं ठीक है यह मैंने जो इसकी डो है ना वो पीजे वाली जैसे डो हो दिया वैसे बना के तो फिर मैंने इसको जो है इसको कट लगा दिये थे नाइफ के साथ अब मैं इसको ओवन में बेक करूंगी 25-20 मिनट्स के लिए ठीक है ओवन में इसमें पानी रखा हुआ है एक पंटेनर में ठीक है अब मैं इसे बेक करेंगे पेरे हम्मन तूहनड़ पे करेंगे पिर इससको अचम कराव 20 को दे ये पहले 10 मिन अपने के लिए नेनी को तो अब हम 25 मिनट के लिए 10 मिनट के लिए पहले करेंगे फिर उसका जो पाप कंटेनर में पानी रखा हो निकाल देंगे फिर 15 मिनट के लिए हम फिर इसको करेंगे आप अपने ओवन के साफ से इसको मैंनेज करेंगे यह देखिए 10 मिनट होगे मैं आप जो पानी वाला कंटेनर था ना वह मैं इसको निकाल दूंगे इसको क्योंकि इसको क्योंकि इसके जरा स्टीम हो जाती है कि अब हम इसको बैसे तो अनमस्टी हो गें अब मैं पांच मिनट के लिए तकरीबन इसको और रखोंगी और इसको मैं इसको निकाल के तो हम इसको कवर करके रखेंगे यह देखिए इसमें हम जोने फिलिंग करके ना आपको दिखा हूंगा कि अब मैं इसको जोना कवर करके रखते हूं पांच से दस मिनट के लिए फिर बिल्कुछ सॉफ्ट हो जाएंगे अब जाएंगे आपको बताना है यान है कि जब हम इसको ऐसे कवर करके रखते हैं तो इससे पहले जोना हम इस पे थोड़ा सा ये ग्लास में पानी लेके तो ब्रश के साथ हम इसको जोना सारे एसे लगा लेंगे यह बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं ना भी लगाएंगे अ आप हम इसको थोड़ी तेज के लिए कवर करके रखते हिंशे ships का अधुना on अपने मर्जी से कोई भी चीजे लेगे, यह सारे सालड, ओलिव्स हैं, सैलड के पत्ते हैं, फीज हैं, टॉमाटर हैं, आप इसको इसमें करें, मैयनेज लगा, आप कुछ भी जो आपको पसंद है, आप भी लगागे, जो है न इसको, इसको फिल कर सकते हैं, यह देखिए कैस सॉफ्ट अबलकु इसको पाने में गाया था न ब्रश के साथ, बिलकु सॉफ्ट होगे, बी केरफू, आप ने गए वदला इसको पाड निकालना थोड़ा सा, ताक इसमें फिलिं अच्छी चैसरे अपनी जगापे, तो इसको रिमोट कर देते हैं, अब मैं इसको में फिलि क्योंकि जब इसके उसमें पर चीजें लगेंगे, तो फुछी स्क्राइब हो जाएगा, ठीक है, सैलर्ट कप्ते लगाए, जो आपको पुसामद है, वो लगाए, तो यह तो निकालना थे लगाते हैं, अगर आपको पास चिकन है, वो लगा सकते हैं, जो आपनी चीज लग अनको भी बोख जी हुए, अलिंज लगा लिया है, तो आपको पिसाम की चीजें लगाना चाहते हैं, तो उसमें फिलिंग कर सकते हैं, तो इसमें यह देख, अब हम इसको यह पबर परता है, तो सिंपल सा जो न, समर सीजन में, लंच में आप कहा सकते हैं, डिनर में खा सकते हैं, जैसे आपको पसांब दो, मापको इसमें प्लेटर में रिंगाते हुआ, यह देखें यह प्लेटर रिडियों है, यह लैमन सोडे ले लें, यह 7-Up ले लें, यह मैं इसमें लैमन और 7-Up हभी से डाल के तो तो आई स्टाल के यह देखिए आप स्याद होगे ठीक है बिल्कुल सॉफ्ट है ठीक है इंज्ड़ाई करें तो मिने मुझे कमेंड करके बता हैं आपको कैसे लगा थैंक्यू फर रोच में डविट्विट्व